Hello friends, welcome to S academy. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, जब से बिहार स्टेट का सर्टिफिकेट जारी किया गया है और छात्रों ने जब से इस सर्टिफिकेट को देखा है, तब से सभी छात्रों में इसमें लेकर बहुत ही आक्रोश है। और इसको लेकर एक दिन पहले ही 24 फरवरी को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के ऑफिस के सामने और सचिवालय के सामने छात्रों के द्वारा बहुत ही ज़्यादा प्रदर्शन किया गया, जिसके कारण सरकार ने यहाँ पे कुछ ऑफिशियल अपडेट दिया है, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, स्टेट सचिवालय में बवाल के बाद शिक्षा मंत्री बोले मेरिट या Non Merit दोनों नियुक्ति के पात्र। और यहाँ पे इन्होंने एक Notice भी जारी किया गया है। डिटेल में Notice में बताया है कि मेरिट और Non Merit certificate पे लिखा हुआ है तो उसका क्या मतलब है और नियुक्ति के लिए कौन जा सकते हैं, कौन काउंसलिंग में अप्लाई करने वाले हैं, ये सभी बातें हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिए। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं, हिंदुस्तान पेपर का यहाँ पे कटिंग है और यहाँ पे दिया है, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि स्टेट 2019 उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को अनावश्यक भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। कहा है कि जिस समय यह परीक्षा फल आया था उसी समय सरकार ने स्पष्ट कर दिया था। तो यहाँ पे स्पष्ट कर दिया था और इसको लेकर एक Notice भी जारी किया गया है। तो चलिए यहाँ पे Notice देख लेते हैं। तो Notice में यहाँ पे क्या कहा गया है ये भी हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे कहा गया है कि शिक्षा मंत्री ने कहा है कि स्टेट 2019 उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को अनावश्यक किसी तरह से भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। जिस समय यह परीक्षा फल आया था, आपको बता दें यह प्रेस रिलीज कल शाम को हुआ था, यानी 24 फरवरी को हुआ था, जब छात्रों ने सचिवालय के पास बहुत ही ज़्यादा धरना प्रदर्शन किया और हंगामे के बाद ही शिक्षा मंत्री ने ये प्रेस रिलीज किया ताकि छात्र इस प्रेस रिलीज को देखकर संतुष्ट हो सके। सबसे बड़ी दुविधा है कि सर्टिफिकेट में मेरिट और Non Merit कॉलम को हटाने को लेकर, और वहाँ पे मेरिट और Non Merit कॉलम क्यों लिखा है, इसको लेकर बहुत ही ज़्यादा छात्रों में आक्रोश है। तो यहाँ पे इन, इन्होंने कहा है कि कोई भी यहाँ पे भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। जिस समय यह परीक्षा फल आया था उसी समय सरकार ने स्पष्ट कर दिया था कि जो भी उत्तीर्ण है, चाहे मेरिट लिस्ट में हो या Non Merit लिस्ट में हो, दोनों ही तरह के अभ्यर्थी सातवें चरण की नियुक्ति के पात्रता रखते हैं। इस संबंध में परेशान ना हो, क्योंकि यह सिर्फ पात्रता परीक्षा है और मेरिट लिस्ट यानी मेधा सूची तो नियुक्ति हेतु जो आवेदन लिए जाते हैं वो बनाता है। फिर से कुछ तत्व बिना मतलब अभ्यर्थियों को गुमराह करते हैं। निजी क्षेत्र के विद्यालय के प्रबंध को प्रबंधन को समझना चाहिए कि पात्रता परीक्षा में सिर्फ उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण होता है, यानी क्वालिफाइड और डिसक्वालिफाइड होता है, उसकी मेधा सूची नहीं होती। अतः सभी उत्तीर्ण लोग जो भी नियुक्ति उत्तीर्ण लोग हैं उनको नियुक्ति हेतु पात्रता रखते हैं, यानी जितने भी लोग यहाँ पे क्वालिफाइड किए हैं सभी लोगों की नियुक्ति के पात्रता है, एलिजिबल है, यही कहना है शिक्षा मंत्री के द्वारा। लेकिन सबसे बड़ी दुविधा है कि यहाँ पे नियुक्ति प्रक्रिया क्या होगी, नियुक्ति प्रक्रिया में किस तरह से नियोजन इकाई में ये नियुक्ति प्रोसेस होगा, कैसे सिलेक्शन होगा, ये अभी तक क्लियर नहीं है। तो इसके बारे में भी सरकार को एक Notice निकालना चाहिए कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है। अगर नियोजन इकाई में जाती है सातवें चरण, तो सातवें चरण में नियोजन इकाई में कैसे मेरिट बनेगा वो भी डिसाइड यहाँ पे Notice में निकाल देना चाहिए, ताकि या जो भी छात्र हैं वे बात को जानकर संतुष्ट हो सके। और एक कंफर्म डेट भी निकालना चाहिए सरकार को कि कब तक सातवें चरण की प्रक्रिया पूरी होगी। तो अगर कोई अपडेट आता है तो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर बताऊंगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching this video.